So hello and welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So आज इस वीडियो में हम बात करेंगे कुछ आईएमपी शेयर्स की। तो वीडियो को आगे कंटिन्यू करूँ उससे पहले अगर अभी तक आपने मेरे चैनल the Mahajan Trader को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना। साथ ही आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हो जिसकी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। वहाँ आपको निफ्टी और बैंक निफ्टी की काफ़ी कुछ अपडेट मिलने वाली है, तो प्लीज़ जाकर एक बार चेकआउट ज़रूर करना। तो वीडियो को करते हैं कंटिन्यू। तो वीडियो की शुरुआत करेंगे MAZAGON DOCK SHIPBUILDERS LIMITED के साथ। स्टॉक में हमने कल भी डिस्कस किया था कि इस पर्टिकुलर शेयर में एक डाउन ट्रेंड स्टार्ट हो सकता है और एग्जैक्टली वो चीज़ें हमें देखने को मिल रही है। लास्ट यहाँ पर अगर देखें तो अ, अगस्त के स्टार्टिंग से ही स्टॉक में कंटिन्यू हमें फॉल देखने को मिल रहा है, आप खुद भी देख सकते हो। लास्ट कुछ डेज से गिरावट नज़र आ रही है। 29 जुलाई से लेके अगर अब तक की अगर मैं बात कर लूँ 29 अगस्त तक की, तो स्टॉक यहाँ पर 1100 के अराउंड राउंड यहाँ पे फॉल बता चुका है और आगे भी जो गिरावट है कंटिन्यू हो सकती है। कुछ बड़े फर्म्स की ओर से कुछ लेवल्स बताए गए हैं मझगांव में, इसकी वजह से अगर देखिए स्टॉक में और एक बड़ी सेलिंग देखने को हमें मिल सकती है। तो आगे वो नंबर्स मैं आपको बताऊं, बट उससे पहले स्टॉक ने क्लोजिंग कहाँ पर दी, तो क्लोजिंग यहाँ पे दी है चार हज़ार दो सौ बत्तीस रुपये के लेवल पे और 81.65 रुपीज़ के अराउंड तक के फॉल आज भी हमें देखने को मिल जाते हैं। मॉर्निंग में ही स्टॉक लगभग 117 रुपीज़ के अराउंड गिर गया, फिर बाद में स्टॉक में एक थोड़ी बहुत रिकवरी रही थी, but stock still negative return ही दे रहा है। यहाँ पे अगर हम बात कर लें तो कुछ बड़े फर्म्स की ओर से कुछ नेगेटिव रेटिंग्स दी जा रही है। तो यहाँ पे अगर आप देखो तो जो टेक्निकल व्यू है यहाँ पर अगर देखें, जो हाशिम यकूब अली है उनकी ओर से ये डायरेक्टर है गुजरात शेयर्स के, और इनकी ओर से अगर देखा जाए तो कुछ इंपॉर्टेंट लेवल्स बताए जा रहे हैं डाउन साइड की ओर कि अगर ये स्टॉक डाउन साइड की ओर आता है तो कहाँ पर ये सपोर्ट ले सकता है। तो कुछ एक्सपेक्टेड लेवल्स इनकी ओर से बताए गए हैं, जैसे 3777 का लेवल, फिर 3234 का लेवल, और लॉन्ग मीडियम टर्म के हिसाब से अगर देखें तो इनकी ओर से, अ, वही लेवल यहाँ पर, अ, अ, दिए जा रहे हैं। और वही अगर आप देखो तो फंडामेंटल व्यू के हिसाब से अगर देखें आईसीआईसीआई सिक्योरिटीज़ की ओर से क्या चीज़ें कही जा रही है, the brokerage has maintain its sell recommendation और MAZAGON DOCK SHIPBUILDERS forecasting a sharp downside of 73%। तो यहाँ पर आईसीआईसीआई सिक्योरिटीज़ का मानना है कि आने वाले टाइम में स्टॉक 73% डाउनसाइड जा सकता है और इनकी ओर से क्लियरली सेल रिकमेंडेशन दिया जा रहा है। In a recent report, the brokerage firm set price target, uh, one thousand one hundred and sixty five for the stock. तो इनकी ओर से जो यहाँ पर टारगेट दिया जा रहा है MAZAGON DOCK SHIP BUILDERS में, तो वो लगभग ग्यारह सौ पैंसठ रुपये का है। इनका मानना है 73% ये स्टॉक डाउन साइड की ओर जा सकता है। तो एक काफ़ी बड़े लेवल पे अगर आप देखोगे तो नेगेटिव रेटिंग दी जा रही है, क्योंकि स्टॉक अभी अगर देखें तो 4000 के अराउंड अभी ये ट्रेड कर रहा है, यानी इतनी बड़ी, अ, डाउन रेटिंग जो दी जा रही है वो बिल्कुल यहाँ पर सोचने लायक है। और वही अगर देखें जो निर्मल बांग है उनकी ओर से भी कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें यहाँ पर कही जा रही है। Nirmal Bang Institutional Equities also issued a sell recommendation on Mazagon, तो बिल्कुल इनकी ओर से भी सेल रिकमेंडेशन यहाँ पर दी जा रही है। और जो 4468 रुपीज़ के अराउंड अगर आप देखो, अ, 3.3% upside for Mazagon with despite 25 times in June 2025 जा सकता है। बट वही अगर देखें तो इनकी ओर से भी सेल रेटिंग ही, अ, स्टॉक में दी जा रही है, तो इसके ऊपर भी आपको ध्यान रखना है। और कल भी मैंने कुछ पॉइंट आपके साथ क्लियर कर, किए थे कि वैल्यूएशन के हिसाब से अगर देखें तो, अ, स्टॉक बिल्कुल मैच नहीं करते, इनका जो फेयर वैल्यू है वो काफ़ी हद तक डाउन रहना चाहिए। ऐसी कुछ मैंने रिपोर्ट्स आपके साथ शेयर की थी। वही अगर हम बात कर लें MAZAGON DOCK share snap four day losing streak but analyst are still bearish. बिल्कुल एनालिस्ट अभी भी बेयरिश है। यहाँ पर मैंने कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट आपको बताया है और वही अगर देखें तो और बड़े कुछ एनालिस्ट है जो अभी भी इसमें नेगेटिव ही नज़र आते हैं। अ, रियांक अरोरा टेक्निकल एनालिस्ट है मेहता इक्विटीज़ की ओर से, तो उनकी ओर से भी यहाँ पर अगर देखें, अ, सेल रेटिंग ही दी जा रही है। उनका मानना भी है कि स्टॉक डाउन साइड जा सकता है तीन हज़ार तीन सौ रुपये के लेवल के अराउंड। तो 3300 का लेवल तो मैंने चार्ट पर भी आपको बताया था कि कुछ इंपॉर्टेंट लेवल्स है, अगर ये लेवल्स ब्रेक कर देता है MAZAGON DOCK, अगर इन लेवल्स को ब्रेक कर देता है तो स्टॉक में स्टिल डाउन साइड का जो मोमेंटम है वो हमें जाता हुआ नजर आ सकता है और एग्जैक्टली वो चीज़ हमें देखने, देखने को भी मिल रही है। अब बात करते हैं हमारे नेक्स्ट स्टॉक की। नेक्स्ट स्टॉक है G R S E, Garden Reach Shipbuilders and Engineers की अगर हम बात करें तो 1774 रुपीज़ के अराउंड स्टॉक क्लोजिंग देता हुआ नजर आया। 0.50 रुपीज़ के अराउंड तक की ही बढ़त है। हालाँकि मॉर्निंग में काफ़ी हद तक ये शेयर गिरा, बट स्टॉक ने स्टिल एक अच्छी रिकवरी भी बता दी। और वही अगर आप देखो पिछले 5 दिनों में स्टॉक काफ़ी हद तक साइडवेज रहा। एक महीने की बात करें तो स्टॉक में अभी भी डाउन साइड के मोमेंटम आ रहा है। और कुछ पॉजिटिव चीज़ें जो है कल हमने देखी थी गार्डन रीच, और आज भी ये रिपोर्ट आई है सामने कि गार्डन रीच बिल्डर्स जो है बिल्कुल एक टारगेट सेट कर रहा है 10,000 करोड़ का फॉर एफ वाई थर्टी के लिए, कि F Y thirty two twenty thirty के अराउंड राउंड अगर देखें 10,000 करोड़ का इनका जो रेवेन्यू का टारगेट है वो कंप्लीट हो जाएगा, तो ऐसा इनका मानना है। तो एक अच्छी पॉजिटिव चीज़ भी है क्योंकि इन बड़ी कंपनी, कंपनीज़ की ओर से जो कमिटमेंट किया जाता है और जो जिस तरीके से स्टॉक्स आगे बढ़ रहा है उससे एक चीज़ क्लियर हो जाती है कि आने वाले टाइम में इनके स्टॉक प्राइस में भी एक बूम देखने को हमें मिल सकता है।
आगे बढ़ते हैं, अब बात करें अगर COCHIN SHIPYARD लिमिटेड की, तो COCHIN SHIPYARD किस तरीके से ट्रेड कर रहा है। तो COCHIN SHIPYARD अगर देखें तो 1959.85 रुपीज़ के अराउंड तक इसने क्लोजिंग दी। स्टॉक में अगर देखें 52.85 रुपीज़ के अराउंड तक के एक फॉल भी देखने को मिलते हैं 2.63% के बिहाफ पर। और इस लास्ट फाइव डेज़ की बात करें 117 रुपीज़ के अराउंड ये ट्रेड कर रहा है और वन मंथ में अगर देखें तो बिल्कुल स्टॉक ने 631 रुपीज़ तक की फॉल भी यहाँ पर बताया है। एक बड़ी न्यूज़ यहाँ पर आ रही है जो एनआईए है, एनआईए सर्च COCHIN SHIPYARD। यहाँ पर अगर देखें कोची से न्यूज़ आ रही है कि द नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी जो एनआईए है carried out searches at Cochin Shipyard Limited CSL in connection with the 2019 theft case. तो जो चोरी का मामला यहाँ पर चल रहा था उसको लेकर यहाँ पर नेशनल इन्वेस्टिगेशन एनर्जी एजेंसी की ओर से अगर देखें तो बिल्कुल सर्च ऑपरेशन यहाँ पर चलाया जा रहा है और इसमें सबसे बड़ा नाम COCHIN SHIPYARD का आ रहा है। और वही अगर देखें तो अगर ये आगे बढ़ता है, अगर इसमें COCHIN SHIPYARD अगर देखा जाए इनके इनकी साइड अगर पूरे जो सबूत है वो जाते हैं तो बिल्कुल स्टॉक के जो प्राइस है उसके ऊपर इफेक्ट आ सकता है और स्टॉक में एक फॉल भी हमें देखने को मिल सकता है। तो अब देखना होगा कि आगे एक केस कहाँ तक जाता है। अगर यहाँ पर टोटली COCHIN SHIPYARD का नाम आ गया तो बिल्कुल स्टॉक में अगेन एक फॉल देखने को मिल सकता है। और कल भी मैंने बताया था कि स्टॉक में भी अगर देखें कई बार सेल रिकमेंडेशंस दी जा रही है, जिस वजह से स्टॉक में कई बड़े फॉल्स भी देखने को हमें मिल सकते हैं। फाइव मिनट के टाइम फ्रेम पर इन स्टॉक्स के लेवल्स पे अगर हम एक नज़र डालें तो पहले हम बात करेंगे मझगांव की। तो मझगांव में हमने कल कुछ पॉइंट डिस्कस किए थे और कुछ लेवल्स मैंने आपके साथ शेयर किए थे। उन लेवल्स को क्लियरली मैंने कहा था कि अगर ब्रेकआउट नहीं मिलता तो फॉल कंटिन्यू होगा। एग्जैक्टली आप देख सकते हो रेजिस्टेंस ब्रेक नहीं हुआ और कंटिन्यू यहाँ से फॉल देखने को मिला। और मैंने एक रेंज के बारे में कही थी, ये पूरी एक रेंज है, अगर ये रेंज ब्रेक हो जाती है तो स्टॉक में डाउन ट्रेंड स्टार्ट हो सकता है और एग्जैक्टली वो चीज़ होती हुई भी हमें दिखाई दे रही है। अब बात करते हैं हमारे नेक्स्ट स्टॉक की। जो नेक्स्ट शेयर है हमारा उसका नाम है GARDEN REACH। तो GARDEN REACH में भी मैंने कुछ वैसे ही लेवल्स बताए थे जैसे हमने डिस्कस किए थे मझगांव में कि ऊपर से अगर आप देखोगे तो स्टॉक में रेजिस्टेंस हमें देखने को मिल रहा है, मल्टीपल टाइम रेजिस्टेंस हमने देखे और कुछ सपोर्ट्स को भी अगर देखोगे तो स्टॉक ने यहाँ पर ब्रेक किया है। तो ये लेवल आप देख सकते हो काफ़ी हद तक आईएमपी लेवल है। तो एक रेंज यहाँ पर क्रिएट हो रही है, एक रेंज यहाँ पर अगर देखें तो स्टॉक बना रहा है और जैसे इसने इस रेंज को ब्रेक किया वैसे ही फॉल कंटिन्यू हुआ। और यहाँ पर एक डब्ल्यू पैटर्न भी है, अगर कल ये इस रेंज के अंदर इंटर्न कर जाता है तो स्टॉक में एक अच्छी तेज़ी हमें अपसाइड की देखने को भी मिल सकती है। तो इसके ऊपर भी आपको ध्यान देना चाहिए। ये जो लेवल्स है ये भी एक इंपॉर्टेंट लेवल्स है। तो कल भी अगर अगर आप देखो तो स्टॉक इस रेंज के अराउंड इंटर कर गया तो एक मोमेंटम के लिए आपको रेडी रहना चाहिए।
अब बात करते हैं COCHIN SHIPYARD की भी। तो COCHIN SHIPYARD में भी अगर आप देखोगे तो ऊपर से जो रेंज के बारे में हमने डिस्कशन किया था उसे तो ब्रेक ये कर ही रहा है। और आज अगर देखिए 29 अगस्त को भी स्टॉक में कंटिन्यूसली फॉल देखने को मिला है। तो यहाँ पर अगर आप देखो इस ट्रेड लाइन का अगर अपसाइड की ओर ब्रेकआउट मिला तो एक अच्छे मोमेंटम आ सकता है। तो यहाँ पर भी एक W pattern type scenario create हो सकता है, तो आपको वेट करना है एक प्रॉपर ब्रेकआउट का। अब बात कर लेते हैं यहाँ पर एक बोनस शेयर की, सॉरी इस एक स्प्लिट शेयर को भी हम डिस्कस कर लेंगे। तो यहाँ पर एक स्प्लिट का अनाउंसमेंट भी किया गया है कुछ बड़ी कंपनीज़ की ओर से। तो यहाँ पर अगर आप देखोगे तो स्प्लिट की अगर हम बात करें तो कई कंपनीज़ की ओर से स्प्लिट का अनाउंसमेंट किया गया लास्ट कुछ डेज़ में, और आपको हज़ार शेयर्स मिल सकते हैं अगर आप के पास कंपनी के सौ शेयर्स भी है। कंपनी का नाम है sport king India limited. Sport king में टेन एच टू वन का स्प्लिट का अनाउंसमेंट किया गया। अगर आपके पास एक शेयर है इसका तो दस शेयर में टूटेगा, और अगर सौ शेयर्स है तो हज़ार शेयर्स में टूट सकते हैं। तो आपको बिल्कुल हज़ार शेयर्स मिल सकते हैं। तेरह सितंबर से पहले बाय करोगे तभी आपको इसका बेनिफिट मिलेगा। तो ओवरऑल काफ़ी कुछ चीज़ें हमने डिस्कस कर ली इन शेयर्स को लेकर इस वीडियो में। I hope आपको ये वीडियो हेल्पफुल और अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना, और कोई भी स्टॉक में इन्वेस्टमेंट करते हो तो इनका एनालिसिस कर लेना। साथ ही टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करो, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में। Thank you.